हेलो गाइज, आज हम डिस्कस करेंगे जीके जीएस के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट तथा उससे संबंधित जितने भी फैक्ट बन सकते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो उन्हें भी पूरा डिस्कस करेंगे। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। अगर आप MP police 2021 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। तथा आप अगर आप ssc mts, तो ssc mts 2021 जिसकी वैकेंसी आई हुई है, 21 मार्च लास्ट डेट है। अगर आप फॉर्म नहीं भरे हैं तो भर दीजिएगा। अगर आप टेंथ पास हैं तो इसका फॉर्म भर सकते हैं, तो आप ध्यान दीजिए। और इन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जैसे rrb ntpc, rrc group d तथा ssc chsl, CGL, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। तो देखते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 368 संबंधित है। आपातकालीन प्रावधान, संशोधन की प्रक्रिया, प्राथमिक शिक्षा का अधिकार, सूचना का अधिकार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा संशोधन की प्रक्रिया। जो अनुच्छेद 368 है तो उसमें संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन है, तो आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अगर बात करें आपातकालीन प्रावधान, तो आपातकालीन प्रावधान के लिए आपको तीन अनुच्छेद याद रखने हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, पूछे जाते हैं हमेशा। तो आपको तीन अनुच्छेद कौन-कौन से याद रखने हैं, तो अनुच्छेद 352, तो एक नोट कर लीजिए आप, अनुच्छेद 352, अनुच्छेद 356 और अनुच्छेद 360। तो ये तीन अनुच्छेद आपको याद रखना है। इनमें क्या क्या है, तो अनुच्छेद 352 में लिखा है राष्ट्रीय आपातकाल, तो आपको याद रखना है कि इसमें लिखा है नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रीय आपातकाल। और अनुच्छेद 356 किससे संबंधित होता है ये पूछा जाता है, तो अनुच्छेद 356 होता है राजकीय आपातकाल, या तो इसको कहते हैं राज्य आपातकाल, तो स्टेट इमरजेंसी कहते हैं इसको, या कभी-कभी इसको राष्ट्रपति शासन लिख के आता है, तो आप ध्यान रखेंगे कि राष्ट्रपति शासन भी इसको लिखा जाता है, कहा जाता है। इसके बाद अनुच्छेद 360 किससे संबंधित होता है, तो फाइनेंशियल इमरजेंसी, वित्तीय आपातकाल से संबंधित होता है, तो आपको ध्यान रखना है किसका हो जाएगा वित्तीय आपातकाल। और वित्तीय आपातकाल अब तक भारत में कितनी बार लगा है, तो एक भी बार नहीं लगा है। तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा अनुच्छेद है जो कि एक बार भी नहीं लगाया गया है, या तो, या तो ऐसी कौन सी इमरजेंसी है जो एक बार भी नहीं लगी है, तो 360 हो जाएगा वित्तीय आपातकाल। इसके बाद और आपसे क्या क्वेश्चन पूछा जाता है संविधान से, अनुच्छेद से, तो अनुच्छेद 14 आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, तो आप ध्यान रखेंगे कि अनुच्छेद 14, तो अनुच्छेद 14 में क्या लिखा है, विधि के समक्ष समानता। तो आपको ध्यान रखना है कि विधि के समक्ष समानता, तो विधि के समक्ष समानता मतलब भारत के सभी नागरिक कानून के समक्ष समान होंगे, उन पर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा, चाहे वो बड़े आदमी हो, छोटे आदमी हो, प्रधानमंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, कानून के समक्ष सभी समान होंगे। इसके बाद एक आपसे पूछा जाता है अनुच्छेद 17, जो कि अनुच्छेद 17 किससे संबंधित होता है? अनटचेबिलिटी से। तो आपको ध्यान रखना है कि अस्पर्शता का अंत तो किससे संबंधित होता है? अस्पर्शता का अंत। तो आप अगर नोट कर सकते हैं तो नोट कर लीजिएगा, और अगर आप नोट नहीं कर सकते हैं तो वीडियो को दो तीन बार देख लेंगे तो आपको ये सब याद हो जाएंगे। और अनुच्छेद 19 कभी-कभी पूछा जाता है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। अनुच्छेद 19 किससे संबंधित होता है? प्रेस की स्वतंत्रता से। तो आपको ध्यान रखना है कि प्रेस की स्वतंत्रता से कौन सा संबंधित होता है? अनुच्छेद 19। इसमें कौन सा शामिल होता है? सूचना का अधिकार। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि सूचना का अधिकार शामिल होता है। तो इसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? जो कि यूनाइटेड नेशन होता है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, तो उसमें भारत के कौन भारतीय चुने गए थे? तो S Radhakrishnan, Acharya Kripalani, B K Krishna Menon तथा विजय लक्ष्मी पंडित। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विजय लक्ष्मी पंडित। तो विजय लक्ष्मी पंडित कौन थी? तो विजय लक्ष्मी पंडित थी पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन, जो कि जवाहरलाल नेहरू भारत के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे। तो प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन थी विजय लक्ष्मी पंडित, जो कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में अध्यक्ष चुनी गई थी। इसके बाद बात कर लेते हैं कि एस राधाकृष्णन, तो एस राधाकृष्णन कौन थे? तो भारत के सेकंड प्रेसिडेंट थे, सेकंड राष्ट्रपति थे। तो आपको ध्यान रखना है कि सेकंड हो जाएंगे राष्ट्रपति। और जिनका जन्मदिन कब मनाया जाता है? तो 5 सितंबर को मनाया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। और 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है इनका जन्मदिन। अगर आचार्य कृपलानी की बात करें तो आचार्य कृपलानी से क्या क्वेश्चन बनता है? तो आचार्य कृपलानी से पूछा जाता है कि भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल की बात करें तो भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? आचार्य कृपलानी, ये हो जाएंगे। इसके बाद विजय लक्ष्मी पंडित देख लिए। इसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, हर्षवर्धन द्वारा पराजित हुए थे। तो हर्षवर्धन, हर्षवर्धन किसको पराजित किया था? ऑप्शन दिया गया है टेला टू, जयसिंह, पुलकेशिन वन, पुलकेशिन दो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुलकेशिन दो। तो हर्षवर्धन के द्वारा पुलकेशिन दो पराजित हुए थे। इसके बाद यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है कि हर्षवर्धन किस वंश से संबंधित था? तो आपको ध्यान रखना है कि हर्षवर्धन किस वंश से संबंधित था? पुष्यभूति वंश से। तो पुष्यभूति वंश कभी-कभी देता है, इसे वंश पूछा जाता है। और इसके बाद पूछा जाएगा अगर जयसिंह, तो जयसिंह किसके स-, किससे संबंधित हो जाएंगे? तो जयसिंह आमेर रियासत से। तो आपको ध्यान रखना है कि आमेर रियासत की बात करेगा तो जयसिंह हो जाएंगे। और पुलकेशिन अगर पूछा जाए कि पुलकेशिन कौन से, मतलब पुलकेशिन कहाँ का था, तो पुलकेशिन हो जाएगा चालुक्य वंश का था। इसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, यहाँ से इतना ही क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की सर्वाधिक घनी आबादी वाला केंद्र शासित प्रदेश है। तो 2011 की जनगणना से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप इसको एक बार देख के जाइएगा जनगणना। तो देखते हैं कौन सा घनी आबादी वाला था, लक्षद्वीप, पुदुचेरी, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली, सिक्किम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली। तो आपको ध्यान रखना है कि दिल्ली जो कि था, दिल्ली जो कि यूनियन टेरिटरी है वो सर्वाधिक घनी आबादी वाला था। और बात कर लेते हैं अपन की 2000 जनगणना से और क्या क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सबसे प्रथम क्वेश्चन पूछा जाता है कि जनगणना, भारत की जनगणना की शुरुआत कब हुई। तो आपको ध्यान रखना है कि किसके टाइम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो लॉर्ड मेयो के टाइम में। तो आपको ध्यान रखना है कि लॉर्ड मेयो के टाइम में हुई थी भारत की जनगणना, जनगणना की शुभारंभ। इसके बाद अगर नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है जनगणना से, तो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि जो नियमित जनगणना है, तो नियमित जनगणना किसके टाइम पे शुरू हुई थी। तो नियमित जनगणना की बात करें तो 1881 में शुरू हुई थी। तो आप नोट कर लीजिए। और इस समय कौन था, तो लॉर्ड रिपन। तो इस ये किसके टाइम पे हुई थी, तो रिपन के टाइम में हुई थी। और इसके बाद पूछा जाए कि स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब हुई थी, तो स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना हो जाएगी 1951 में। तो आपको ध्यान रखना है कि 1951 में हो जाएगी। और एक क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट होता है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है, जनसंख्या का महाविभाजन वर्ष। तो जनसंख्या का महाविभाजन वर्ष पूछा जाता है जो कि 1921 होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि 1921 हो जाएगा। और अगर बात कर ले कि जनसंख्या घनत्व कितना था भारत का, तो घनत्व था 382 प्रति वर्ग किलोमीटर। तो 382 प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है। आप इसको, आपको इतना क्वेश्चन याद रखना है। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ओमकारेश्वर बहुउद्देशीय परियोजना यहाँ पर स्थित है। ऑप्शन दिया गया है विदिशा, सीधी, धार, इंदौर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इंदौर। तो जो ओमकारेश्वर परियोजना है वो कहाँ स्थित है, तो आपको ध्यान रखना है कि इंदौर में स्थित है। इसके बाद और यहाँ से क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इंदौर किस नदी के किनारे है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इंदौर किस नदी के किनारे हो जाएगा, खान नदी के किनारे। और आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि आर्थिक राजधानी मध्य प्रदेश की कौन होती है, तो आर्थिक राजधानी हो जाएगी इंदौर। तो इंदौर से आपको दो क्वेश्चन याद रखना है। इसके बाद अगर विदिशा से क्वेश्चन पूछा जाता है तो विदिशा से सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है कि विदिशा किस नदी से के किनारे है, तो विदिशा बेतवा नदी के किनारे है। तो आप याद रख लेंगे कि वह से विदिशा, वह से बेतवा। इसके बाद धार से क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, तो धार से क्वेश्चन पूछा जाता है कि मांडू, जिसको सिटी ऑफ जॉय के नाम से जाना जाता है, तो मांडू को किस नाम से जाना जाता है, सिटी ऑफ जॉय के नाम से जाना जाता है। तो इससे क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये कहाँ पर स्थित है, तो धार में स्थित है। और यहाँ पे क्या स्थित है, हिडोला महल। तो आपको याद रखना है कि मांडू में क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, हिडोला महल, जो कि रानी रूपवती, रूपमती और राजा राज बाज बहादुर के प्रेम के लिए प्रसिद्ध है। तो आपको यहाँ से इतना क्वेश्चन याद रखना है। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
एनी बेसेंट से संबंधित थी? आर्य समाज, प्रार्थना समाज, गदर पार्टी, थियोसाफिकल सोसाइटी। इसका सही आंसर हो जाएगा कौन से समाज से संबंधित थी? थियोसाफिकल सोसाइटी से। तो यहाँ से एनी बेसेंट से और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि एनी बेसेंट कहाँ की थी? तो आपको ध्यान रखना है कि आयरलैंड की थी ये, आयरलैंड की। और कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन थी? तो पहली महिला कौन थी? एनी बेसेंट। तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रथम कांग्रेस महिला, और अगर पूछा जाए कि प्रथम भारतीय महिला पूछा जाए तो सरोजनी नायडू हो जाएंगी, लेकिन अगर पूछा जाए महिला तो आप एनी बेसेंट टिक करेंगे। आर्य समाज की बात कर लेते हैं, प्रार्थना समाज, गदर पार्टी। तो गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? प्रार्थना समाज के लिए हो जाएगा महादेव गोविंद रानाडे और आत्माराम पांडुरंगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आत्माराम पांडुरंगा। और आर्य समाज पूछा जाए तो आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? दयानंद सरस्वती। तो आपको याद रखना है कि दयानंद सरस्वती हो जाएंगे इसके संस्थापक। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, खंडवा में जन्मे प्रसिद्ध पुरुष जो हिंदी पार्श्व गायक, गीतकार, संगीतकार, अभिनेता और वीणा वादक हैं, तो कौन है? वर्षा वर्मा, दीपक चौसाला, सलीम खान, किशोर कुमार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा किशोर कुमार। तो आपको ध्यान रखना है कि किशोर कुमार थे जिनका जन्म कभी-कभी पूछा जाता है किशोर कुमार का जन्म कहाँ हुआ था, तो खंडवा में हुआ था, तो आपको ध्यान रखना है। और यहाँ से क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, तो और आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अमजद अली खान किससे संबंधित है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि अमजद अली खान किससे संबंधित होते हैं, तो ये सरोद वादक होते हैं। तो आपको यहाँ से याद रखना है कि सरोद वादक है अमजद अली खान। और तो आप यहाँ से इतना क्वेश्चन याद रखेंगे। आप इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, चौसठवें भारतीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो कौन सम्मानित किया गया था? चौसठवें की बात करें तो चौसठवें में अक्षय कुमार। लेकिन मैं आप, अभी आपको लेटेस्ट वाला बता देता हूं कि लेटेस्ट कौन कौन सा फीचर फिल्म, फिल्म था। तो आपसे अगर पूछा जाए 2020 का आपसे पूछा जाएगा ये फिल्म पुरस्कार, तो बेस्ट फीचर फिल्म की बात करें कि बेस्ट फीचर फिल्म 2020 की कौन थी, तो बेस्ट फीचर फिल्म कौन सी थी? हेलारो। तो हेलारो हो जाएगी बेस्ट फीचर फिल्म, जो कि कौन से, कौन सी मूवी हो जाएगी, तो कौन सी मूवी हो जाएगी? गुजराती मूवी। तो आपको ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा कि बेस्ट फीचर फिल्म हो जाएगी हेलारो। और अगर बात करें कि सर्वश्रेष्ठ निदेशक कौन थे, तो सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर कौन थे? आदित्य धर। कौन सी मूवी के लिए? तो उरी मूवी के लिए आदित्य धर, आपको ध्यान रखना है। इसके बाद बात करें कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता कौन थे, जो कि सर्व बेस्ट एक्टर कहे जाते हैं, तो अभिनेता, तो अभिनेता आपको याद रखना है कि आयुष्मान खुराना। तो आयुष्मान खुराना।
जो कि कौन से मूवी के लिए? तो अंधाधुंध मूवी के लिए। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि अंधाधुंध मूवी हो जाएगी इसका सही आंसर। इसके बाद बात करें कि अगर सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की बात करें तो अभिनेत्री से अभिनेत्री कौन थी? तो अभी अभिनेत्री हो जाएंगी, आप इसमें ध्यान दीजिएगा अभिनेत्री, तो अभिनेत्री हो जाएंगी कीर्ति सुरेश। तो आपको ध्यान रखना है कि कीर्ति सुरेश हो जाएंगी, जो कि कौन सी मूवी के लिए? तो महानती मूवी के लिए। तो महानती मूवी आपको ध्यान रखना है कि महानती मूवी कीर्ति सुरेश सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला राष्ट्र अध्यक्ष कौन थी? विजय लक्ष्मी पंडित, सरोजनी नायडू, ये नेल्ली सेन गुप्ता, इसके बाद एनी बेसेंट। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारत, मैं बताया था कि भारतीय महिला पूछेगा तो आप सरोजनी नायडू टिक करेंगे, और अगर पहली महिला पूछेगा तो पहली महिला हो जाएंगी एनी बेसेंट। तो आपको ये ध्यान रखना है, विजय लक्ष्मी पंडित के बारे में अपन बात कर चुके हैं कि जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की अध्यक्ष थी। इसके बाद क्वेश्चन पूछा जाता है, सरोजनी नायडू ने किसे हिंदू मुस्लिम एकता का राजदूत कहा था? ऑप्शन दिया गया है मोहम्मद अली जिन्ना, शौकत अली, अब्दुल गफ्फार खान, मौलाना आजाद। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मोहम्मद अली जिन्ना। तो मोहम्मद अली जिन्ना इसका सही आंसर हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि अली जिन्ना इसका सही आंसर हो जाएगा, जो कि सरोजनी नायडू क्या कही थी? सरोजनी नायडू ने इसे हिंदू मुस्लिम एकता का राजदूत माना था। इसके बाद अगर पूछा जाए मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। तो आपको आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? शिक्षा मंत्री थे मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। इसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, भारत में रबर का कुल उत्पादन 90% उत्पादन किस राज्य में होता है? तो आपके लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन होते हैं मैं उस, उसको डिस्कस करता हूं, और जो इंपॉर्टेंट नहीं एग्जाम के लिए उनको, उनकी बात नहीं करते हैं, तो आप ध्यान देंगे। भारत में 90% रबर का उत्पादन कौन सा राज्य करता है? तो कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा केरल। यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है केरल से, तो केरल की राजधानी पूछी जाती है, तो केरल की राजधानी हो जाएगी तिरुवनंतपुरम। तो आपको याद रखना है कि तिरुवनंतपुरम हो जाएगी, पुरम हो जाएगी इसकी राजधानी। और इसके बाद पूछा जाए कर्नाटक, तो कर्नाटक की राजधानी क्या हो जाती है? तो आपको ध्यान रखना है कर्नाटक की राजधानी हो जाती है बेंगलुरु। तो आपको ध्यान रखना है कि बेंगलुरु हो जाएगी इसकी राजधानी। और तमिलनाडु की राजधानी पूछी जाए तमिलनाडु की राजधानी हो जाएगी चेन्नई। तो आपको ध्यान रखना है कि चेन्नई हो जाएगी इसकी राजधानी। और अगर आंध्र प्रदेश की राजधानी पूछी जाए तो आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या हो जाएगी? हैदराबाद। तो हैदराबाद पहले थी, जो कि अभी अगर बात करें करंट में तो आंध्र प्रदेश की राजधानी हो जाएगी अमरावती। तो आपको ध्यान रखना है कि अमरावती हो जाएगी आंध्र प्रदेश की राजधानी।
इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल है पांच वर्ष, चार वर्ष, तीन वर्ष, सात वर्ष। इसका सही आंसर हो जाएगा कितने वर्ष होता है भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल? पांच साल होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि पांच साल हो जाएगा राष्ट्रपति का कार्यकाल। और यहाँ से क्या क्वेश्चन पूछा जाता है तो मैं आपको बता देता हूँ, जितने भी कार्यकाल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एक पूछा जाता है राष्ट्रपति का पांच साल होता है, और अगर राज्यसभा के सदस्य की बात करें तो राज्यसभा के सदस्य की कार्यकाल कितनी होती है? छह वर्ष। तो आपको ध्यान रखना है, बाकियों का पांच साल होता है, राज्यसभा के सदस्य की कार्यकाल कितनी होती है? तो आपको ध्यान रखना है कि राज्यसभा के सदस्य छह साल के हो, लिए होते हैं। इसके बाद अगर ये क्वेश्चन एक पूछा जाता है ये, और एक क्वेश्चन पूछा जाता है नियुक्ति से, तो अब हम पीछे बात करेंगे, पीछे आएगा वो। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को वर्ष में समाप्त कर दिया गया था। तो अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को कौन से वर्ष में समाप्त कर दिया गया था? उन्नीस अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ साठ। जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो अठारह सौ अंठावन में खत्म हो गई थी। तो आपको ध्यान रखना है, जो कि हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछा गया था। तो अठारह सौ सत्तावन में युद्ध हुआ था, जो कि आप जानते हैं कि भारत की प्रथम क्रांति हुई थी। तो अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम, इसके बाद जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी अठारह सौ अंठावन में खत्म हो गई थी। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है उन्नीस सौ इकसठ में, तो उन्नीस सौ इकसठ में कौन स्वतंत्र हुआ था? गोवा स्वतंत्र हुआ था। गोवा किससे स्वतंत्र हुआ था? पुर्तगालियों से। तो आपको, आपको याद रखना है कि पुर्तगालियों से स्वतंत्र हुआ था गोवा। इसके बाद देख लीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के में पन्ना जिला किससे संबंधित होता है? माइका, मैगजीन, हीरा, तांबा। इसका सही आंसर हो जाएगा हीरा। तो पन्ना जिला किससे संबंधित होता है? हीरा से। अगर मैग्नीज की बात कर लेते हैं, मैग्नीज, तो मैग्नीज जो होता है, जो कि भारत में 50% मैग्नीज कहाँ पे होता है? तो एमपी में होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि एमपी में होता है भारत का 50% मैग्नीज। और जो कि मतलब किस जिले के लिए इसका भंडार किस जिले में पाया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है कि बालाघाट। तो बालाघाट। इसके बाद और शेष कौन से जिले में पाया जाता है? छिंदवाड़ा में। इसके बाद अगर बात करें कि तांबा, तांबा भी बालाघाट प्रसिद्ध है। और अगर बात कर लेते हैं माइका, तो माइका को किस नाम से जाना जाता है? तो आपको ध्यान रखना है कि, और एक क्वेश्चन पूछा जाता है बॉक्साइट, बॉक्साइट किसके लिए प्रसिद्ध है? तो बॉक्साइट के लिए क्या प्रसिद्ध है? बॉक्साइट के लिए हो, हो जाएगा बालाघाट। तो आपको ध्यान रखना है कि बा से बॉक्साइट, बा से बालाघाट। और ग्रेफाइट की बात करेगा तो ग्रेफाइट आपको ध्यान रखना है कि ग्रेफाइट बैतूल से संबंधित होती है, तो आप ध्यान रखेंगे ग्रेफाइट की बात करेगा तो बैतूल। और इसके बाद क्या क्वेश्चन पूछा जाता है? तो इसके बाद पूछा जाता है कि सर्वाधिक ग्रेफाइट अगर पूछा जाए तो उड़ीसा हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि सर्वाधिक ग्रेफाइट की बात करेगा तो उड़ीसा हो जाएगा। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, दक्षिण मालवा में व्यापक रूप से गाया बजाया जाने वाला लोक संगीत जो कि मराठाओं से होकर आया है, चैती, गरबा, लावनी, श्रोभा, श्रोता, श्रोभा, तो ये श्रोताभा का क्या लिखा है आप ध्यान रखेंगे, श्रोतभा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? तो आपको ध्यान रखना है कि लावनी, तो लावनी हो जाएगी इसकी सही आंसर। इसके बाद अगर बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन लोकनृत्य आपसे पूछे जाते हैं एमपी में, तो एमपी के लोकनृत्य की बात कर लेते हैं अपन, क्या क्या क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है मटकी, तो मध्य प्रदेश का लोकनृत्य होता है मटकी, कर्मा, सैला, तो आप नोट कर लीजिएगा सैला। इसके बाद पूछा जाता है मुरिया, तो आप ध्यान रखेंगे कि मुरिया पूछा जाता है। और पूछा जाता है जवारा, तो जवारा लोकनृत्य कहाँ का होता है? मध्य प्रदेश का होता है। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, निम्न में से कौन सा आदिल शाही वंश के मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है? कहाँ है? गोल गुंबद, कुतुब मीनार, ताजमहल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोल गुंबद। तो आपको ध्यान रखना है कि आदिल शाही का मकबरा कहाँ है? गोल गुंबद में है। कुतुब मीनार कहाँ स्थित है कभी कभी पूछा जाता है, तो कुतुब मीनार हो जाएगा दिल्ली में, जो कि विश्व की, तो आप ध्यान दीजिएगा, विश्व की सबसे ऊंची मीनार है। कौन सी मीनार? ईंट की मीनार। तो अगर पूछे कि विश्व की सबसे बड़ी ऊंची वृक्ष मीनार कौन सी है, तो कुतुब मीनार हो जाएगी। ताजमहल हो जाएगा आगरा, आगरा में है, तो कभी कभी पूछा जाता है कि ताजमहल कहाँ स्थित है, तो आगरा में स्थित हो जाएगा। और इसका निर्माण कौन कराया था? तो इसका निर्माण कराया था मुमताज बेगम की याद में शाहजहां ने। तो आपको ध्यान रखना है। जामा मस्जिद भी दिल्ली में हो जाएगा। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आज के लिए इतना ही। मैं आपसे बात किया था कि आप, आपको कार्यकाल से क्वेश्चन करेंगे, तो जो प्रधानमंत्री का कार्यकाल मतलब, मतलब कितने साल का है, तो वो उस चुनाव में मतलब जा सकता है। तो एक कुछ क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रपति के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए, तो आपको ध्यान रखना है कि राष्ट्रपति के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी हो जानी होनी चाहिए, 35 साल। राष्ट्रपति और एक राज्यपाल, तो आप रा रा से याद रखेंगे कि रा से राष्ट्रपति और रा से राज्यपाल के लिए न्यूनतम आयु सीमा 35 साल। इसके बाद अगर पूछा जाए कि लोक राज्यसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए, तो राज्यसभा के लिए होनी चाहिए 30 साल। तो आपको ध्यान रखना है कि 30 वर्ष हो जाएगा राज्यसभा के सदस्य के लिए। और अगर लोकसभा के लिए पूछा जाए तो लोकसभा के लिए हो जाएगा 25 साल। तो आपको ध्यान रखना है कि लोकसभा के लिए हो जाएगा 25 साल। और इसके बाद अगर विधायक के लिए पूछा जाए, विधानसभा के लिए पूछा जाए, इसके लिए भी हो जाएगा 25 साल। और अगर ग्राम पंचायत के लिए पूछा जाए तो ग्राम पंचायत के लिए होता है 21 साल। तो आपको इतना क्वेश्चन याद रखना है। तो thank you. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।